नमस्कार किसान साथियों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। किसान साथियों, आज एक महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर हम बात करने वाले हैं, लहसुन में आने वाले कीट एवं इनकी रोकथाम के बारे में। किसान मित्रों, आप सभी जानते हैं कि लहसुन की फसल ने 2019 में काफ़ी अपने भाव के कारण काफ़ी चर्चित रही है और काफ़ी किसान भाइयों ने अच्छे से भाव लिए हैं और अच्छे से पैदावार भी हुई थी। सन साथियों, इसका बरकरार रहा है भाव, अभी भी 2020 में बरकरार चल रहा है। तो <clears throat> आज हम बात करने वाले हैं कि मुख्य रूप से हमें लहसुन में कौन-कौन सी बीमारियां आती है, उसके क्या लक्षण हैं और हम उसकी रोकथाम किस प्रकार कर सकते हैं। किसान साथियों, अभी बदलाव हो रहे हैं, बार-बार मौसम काफ़ी डाउन हो रहा है, इससे इस बार लहसुन की फसल काफ़ी प्रभावित होगी। किसान साथियों, आपने भी हमारी तरह लहसुन की बुआई अक्टूबर नवंबर में की होगी और आपकी फसल एक से डेढ़ महीने की हो चुकी होगी। किसान मित्रों, आप चाहते हैं कि अच्छी पैदावार हो, अच्छी कीट प्रबंधन हो और हमें इस बार फिर हमारी लहसुन के अच्छे भाव मिलें। किसान साथियों, उम्मीद यही जताई जा रही है कि इस बार भी भाव काफ़ी तेज़ रहेंगे, क्योंकि जिस प्रकार मौसम धुंध, कोहरा और कहीं-कहीं क्षेत्रों में बारिश होने के कारण इस बार लहसुन की फसल में काफ़ी बीमारियों का प्रकोप हो रहा है। किसान मित्रों, आज का वीडियो थोड़ा बड़ा होगा, लेकिन मैं पूरी जानकारी दूंगा आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर, और साथ ही <clears throat> इसकी कौन-कौन से लक्षण हमें लहसुन में दिखाई देते हैं, किस प्रकार हमें कौन से लक्षण के अनुसार हमें हमारी फसल में लहसुन में किस प्रकार से हमारे दवाई का प्रयोग करना है, तो ये सारी जानकारी दूंगा। क्योंकि आज का वीडियो थोड़ा बड़ा होगा, मैं चाहूँगा कि आप शुरू से अंत तक हमारे वीडियो पर बने रहें। साथ ही अगर आप पहली बार हैं तो मित्रों, <clears throat> मैं चाहूँगा कि आपको हमेशा की तरह ऐसी जानकारी देता रहूं, इसलिए नीचे हमारा लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, उसको सब्सक्राइब दबा दें और साथ ही घंटी आएगी, घंटी का भी निशान आप दबा दें ताकि आपको समय-समय पर नोटिफिकेशन मिलता रहे।
किसान मित्रों, अगर जानकारी पसंद आए, जानकारी काफ़ी पसंद आए और आपको संतुष्टि मिले कि हाँ जानकारी सही है तो आपके अन्य किसान मित्रों के साथ इसको शेयर भी करें ताकि वह भी इस वीडियो को देखकर अपने लहसुन की फसल में काफ़ी पैदावार बढ़ा सकते हैं और कीट प्रबंधन कर सकते हैं। ठीक है मित्रों, बिना कोई रुकावट के, बिना कोई समय लिए हुए मैं वीडियो शुरू करता हूँ। तो पहला लक्षण हमें दिखाई देगा लहसुन की पीली चोंप पड़ना। हाँ किसान साथियों, इस प्रकार की लहसुन की पीली अगर चोंप पड़ती है तो आप अपने खेत में यह बीमारी का एक संकेत है। मित्रों, पीली चोंप पड़ने से हमें लहसुन की रुकावट होती है। तो किसान मित्रों, मैं चाहूँगा कि इस बीमारी के लिए आप जब भी अब पानी देने वाले हो तो यूरिया डाल देना है 25 किलो प्रति बीघे के हिसाब से, और साथ ही इसमें सल्फ़र का भी इस्तेमाल कर लेना है। अब हमें सल्फ़र की जो बात करें तो आप इसे तीन किलो प्रति एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं, तो आपकी यह बीमारी दूर हो जाएगी। दूसरी बीमारी की बात करें तो आपके खेत में अगर इस प्रकार के पौधे दिखाई दें देते हैं जिनके पूरा पत्तियाँ मुड़ चुकी हैं, पूरी पत्तियाँ गुथ चुकी हैं, तो इसमें जो है कि यह भी एक कीट का ही प्रकोप है। आपको जलेबी के टाइप इस प्रकार की पत्तियाँ हो जाती हैं और पूरा लहसुन का जो है ऊपर की तरह जाने के बजाय नीचे ज़मीन की ओर पत्ते झुक जाते हैं। तो यह रस चूसक कीट है। अब इन कीटों की रोकथाम के लिए हमें प्रोफिनोफास 40 प्रतिशत प्लस साइफरमेथिन चार प्रतिशत इसी के हिसाब से हमें छिड़काव करना है। तो इसके नाम से आपको मार्केट में रॉकेट के नाम से एक दवा मिलेगी, वह दवा का आप स्प्रे कर देना है। इसके बाद में हमें अगर और भी अच्छा रिजल्ट इसका लेना है तो इसमें हमें अवतार के नाम से भी एक दवा आती है मार्केट में, अवतार हेक्सा चार प्रतिशत जाइबेन के नाम से मिलेगी, तो इसका भी हमें यह उपचार होता है। साथ ही साथ अगली बीमारी की हम जो बात करें तो लहसुन में हमें इस प्रकार की पत्तियाँ पीली होती हैं और धब्बे दिखाई देते हैं। पूरी पत्तियाँ इस प्रकार की लहसुन की पीली होती हैं और इस प्रकार के धारियाँ भी उसमें हमें दिखाई देती है। तो किसान मित्रों, यह भी एक बहुत ही खतरनाक बीमारी है जो हमारी लहसुन को बर्बाद कर देती है। तो किसान मित्रों, यह एक फफूंद जनित रोग है एवं पोषक तत्वों की कमी है। यानी कि हमारी लहसुन में आप जब भी इसको नीचे से उखाड़ो, उखाड़ते हैं, जब इसकी गांठ रहती है तो उसमें जो है कि जिसकी जड़ों में फफूंद है उसके कारण भी यह होती है। तो अब इसके बात करें रोकथाम की इस बीमारी के लिए एवं हमारे पोषक तत्व की मात्रा हमें इसमें देनी है तो हमें एक साफ के नाम से दवा मिलेगी, कार्बेडाइजियम बारह प्रतिशत प्लस मेकोजेप तिरसठ प्रतिशत डब्ल्यू पी चालीस ग्राम पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर हम इसका छिड़काव कर सकते हैं। तो यह बीमारी के लिए भी आपको मैंने उपाय बताया एवं पोषक तत्वों की कमी के लिए अगर हमें इसका उपयोग करना है तो पोषक तत्वों की पूर्ति के लिए आप दस छब्बीस छब्बीस पच्चीस किलो, यानी कि दस छब्बीस छब्बीस पच्चीस किलो खाद आता है प्लस सल्फर। सल्फर हमें चालीस सॉरी, सल्फर हमें तीन किलो प्रति एकड़ के हिसाब से मिलाकर पानी के साथ इसको दे देना है। तो यह भी एक बहुत ही अच्छा आपकी फसल में एक काम करेगा और यह काफ़ी हद तक इस बीमारी को दूर कर देगा। साथ ही साथ किसान मित्रों, एक अगली बीमारी की जो मैं बात करने वाला हूँ, यह बहुत घातक बीमारी है। हमारे लहसुन प्याज में अधिकतर आती है और यह मौसम की काफ़ी अदला बदली से जो परिवर्तन रहते हैं उसमें काफ़ी प्रचलित होती है। मित्रों, अगर आपकी लहसुन में ऊपर से पीलापन दिखे, पूरा पीला और तना सूखने लगे, अगर आपका लहसुन का पौधा पीला हो, सूखने लगे एवं उसकी ग्रोथ काफ़ी कम हो होने लगे, तो आप इस इसमें जो है कि थ्रिप्स होते हैं। अब थ्रिप्स की हमें किस प्रकार पहचान करनी है, तो थ्रिप्स के लिए मैं बात करने वाला हूँ। इसे थोड़ा सा ध्यान से देखें। यह बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं, बहुत ही सूक्ष्म जीव होते हैं और हमारे जो पौधा जो रहता है इसकी जो नई शाखा निकलती है, ये नई पत्तियाँ जब निकलती हैं तो इन्हीं पत्तियों के बीच में काफ़ी सूक्ष्म हरे एवं पीले रंग के जीव दिखाई देंगे इसमें।
तो इस वह जीव पूरे पौधे पर फैल जाते हैं और यह रस चूसते हैं, उसे ही हम थ्रिप्स कहते हैं। अब थ्रिप्स की रोकथाम की बात कर लेते हैं। तो थ्रिप्स की रोकथाम के लिए डाइमिथोएट डाइमिथियोट तीस प्रतिशत इसी की मात्रा से आती है। तो डाइमिथोएट तीस प्रतिशत इसी वन पॉइंट पाँच मिली प्रति लीटर पानी के हिसाब से छिड़काव करना है। यह आपको मार्केट में मिलेगी और आप इसको लिख लेना है। दूसरा, अगर यह नहीं मिलती है तो आप दूसरा भी उपाय कर सकते हैं। तो यह एक हमारे थ्रिप्स की रोकथाम के लिए जो जानकारी है, यह थ्रिप्स के लिए और आप इसका पिप्रोनिल पिप्रोनिल पाँच प्रतिशत के हिसाब से आती है, पाँच प्रतिशत इसी के हिसाब से तो उसमें भी आप उसकी छिड़काव करने से थ्रिप्स की रोकथाम होती है। तो ये हुई थ्रिप्स की और एक और है इमिडा क्लोरोफ्रिड इमिडा क्लोरोफ्रिड जो है कि सत्रह पॉइंट आठ प्रतिशत एस एल की पाँच मिली मात्रा प्रति टंकी के हिसाब से छिड़काव करना है। तो ये मैंने आपको थ्रिप्स की रोकथाम के लिए तीन प्रकार की जो है दवाइयों का स्प्रे किया हुआ है। किसान साथियों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो इसको ज़रूर लाइक करें, किसान साथियों के साथ शेयर करना है। और अगर आपको और भी कोई आपके लहसुन में अगर बीमारी दिखाई दे तो मुझे नीचे कमेंट में आप उसकी लिख कर बता सकते हैं, ताकि मैं उसका भी वीडियो आपको बनाऊं, बनाकर भेज सकूँ। तो किसान मित्रों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इसी के साथ जय हिंद, जय जवान, जय किसान।